हम्म, हम्म, मुझे कुछ करना है।
क्या करना है तुझे?
Dholera में बिजनेस स्टार्ट करना है।
क्या बिजनेस बे?
बिल्डर बनना है, बंगलो प्लॉट बेचना है।
अच्छा बन जा बन जा, बढ़िया है, बहुत मजा आएगा।
नहीं यार, सुना है RERA का बहुत लफड़ा है।
कौन बोला है बे तेरे को? हैं? प्रभात जी को पूछ लेता ना इस बार।
अच्छा, Dholera में बिजनेस कैसे स्टार्ट करना है और ये RERA का क्या लफड़ा है, इसके बारे में प्रभात जी बताएंगे।
हाँ भाई बताएंगे जरूर, बस थोड़ा मौसम बहुत खराब है यार, ठंडी बहुत लग रही है।
ठीक है भाई, चलो चलते हैं प्रभात जी के पास।
हाँ दोस्तों, पूरे इंडिया से कई लोकेशन से कई डेवलपर्स Dholera में आना चाहते हैं और वहाँ पे अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट करना चाहते हैं। तो उनको क्या चाहिए? उनको चाहिए बढ़िया ज़मीन और बढ़िया रेट पे वो अपने बिजनेस सेटअप लेके आए Dholera में और एक प्रॉफिटेबल बिजनेस करें। उसके लिए उनको और क्या चाहिए? उसके लिए उनको चाहिए एक बढ़िया LEGAL CONSULTANT, बढ़िया TAX CONSULTANT या बढ़िया आर्किटेक्ट। ये सारे लोग हमारे साथ एसोसिएट्स हैं। तो आज हम लोग Dholera के अंदर एक बिजनेस स्टार्ट करने के लिए क्या प्रोसीजर है और ये RERA की क्या इंपॉर्टेंस है Dholera में, उसके बारे में बारीकी से समझेंगे। ऐसे ही एक हमारे TAX CONSULTANT है, RERA CONSULTANT है, उनके पास जाएंगे और इसके ऊपर बारीकी से डिस्कस करेंगे। Let's go.
Government यहाँ पे बहुत सारा बढ़ावा दे रही है। गवर्नमेंट ज़्यादातर जल्दी से अप्रूवल्स भी देती है, जो भी अथॉरिटीज़ है यहाँ की वो कोऑपरेटिव है। यहाँ पे वर्कर्स जो है वो भी इजीली अवेलेबल रहते हैं। तो यहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो बिजनेस ओरिएंटेड एटमॉस्फेयर ही है। यहाँ आपको कुछ कंपनी स्टार्ट करनी है या कुछ एलएलपी स्टार्ट करनी है या कोई भी फॉर्म, कोई भी फॉर्म ऑफ बिजनेस है उसके अंदर आपको बिजनेस करना है तो क्या बेसिकली रहता है, जो भी प्रमोटर है, जो भी डेवलपर है, उसको डिसाइड करना पड़ेगा वो कौन सी फॉर्म ऑफ एंटिटी में जाना चाहता है। प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, एलएलपी है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप जिसको कहते हैं, और एक प्राइवेट लिमिटेड या पब्लिक लिमिटेड कंपनीज होती है कि भाई कितना ईजी मिलता है रजिस्ट्रेशन। तो कंपनीज और एलएलपी का जो रजिस्ट्रेशन है वो सेंट्रलाइज्ड है, तो वो तो पूरे इंडिया में सेम प्रोसीजर रहती है, तो वो बहुत ईजीली आसान तरीके से मिल जाता है। विद इन अ वीक आप प्रोसेस पूरी कर सकते हो और आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है। पार्टनरशिप फर्म है उसमें तो सिंपलर सिंपल रहता है, एक पार्टनरशिप डीड बनानी रहती है आपको और एक पान कार्ड के लिए अप्लाई करना रहता है और आगे का बैंक अकाउंट और वो सब का प्रोसीजर करके आप बिजनेस शुरू कर सकते हो। तो RERA का इंपॉर्टेंस ये है कि गुजरात के अंदर और Dholera के अंदर RERA एप्लीकेबल होता है तो सबसे पहले एक ट्रस्ट वर्दीनेस बढ़ती है। लैक ऑफ कॉन्फिडेंस जो पहले था कि भाई ये एक प्रोजेक्ट में पैसा लेके बिल्डर दूसरे प्रोजेक्ट में लगा देगा, वो भी अभी नहीं हो सकता है। तो वो जो ट्रस्ट वर्दीनेस बढ़ी है, ट्रांसपेरेंसी एक आई है, फिर ये एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस जो पहले था वो अभी हट चुका है। तो वो हिसाब से हम देखने जाए तो Dholera के अंदर RERA बहुत इंपॉर्टेंट है। और from the point of view of developer भी देखने जाए तो क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो इन जो कॉन्फिडेंस बढ़ेगा तभी ही लोग आएंगे। सेबी है हमारा, तो वो सेबी रेगुलेट कर रहा है स्टॉक एक्सचेंजेस को। वैसे ही अभी तक कोई रेगुलेटरी अथॉरिटी नहीं थी रियल एस्टेट के ऊपर, तो अभी जो RERA आने के बाद रियल एस्टेट के ऊपर एक रेगुलेटरी अथॉरिटी आ चुकी है जो रेगुलेट करेगी इसको। जो अभी तक डेवलपर जो कर रहे थे कि भाई एक प्रोजेक्ट में पैसा लिया, दूसरे प्रोजेक्ट में लगा दिया, और उसके उसके कारण क्या होता था कि भाई जो जिस प्रोजेक्ट में से पैसा लिया था उनका पोजीशन डिले हो जाता था, तो वो अभी नहीं होने वाला है। सब डिवाइडेड हो या पूरा प्लॉटिंग स्कीम हो, RERA के अंदर वो कंपलसरी है रजिस्ट्रेशन करवाना, सब्जेक्ट टू कि भाई उसका प्रॉपर प्लान पासिंग होना चाहिए, बराबर है, पूरा डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर होना चाहिए। फिर वो प्लॉटिंग स्कीम के अंदर आप कमर्शियल करना चाह रहे हो, रेसिडेंशियल करना चाह रहे हो, मिक्स्ड डेवलपमेंट है, वो अलग ही बात है, बट प्लॉटिंग स्कीम के बेसिस पे आप उसको रजिस्ट्रेशन करवाना कंपलसरी रहेगा। जैसे कि भी आज डेवलपर है वो RERA के अंदर रजिस्ट्रेशन करवा रहा है उसका प्रोजेक्ट, तो उसके बाद इन्वेस्टर को अभी उस प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करना है, तो वो उसके रिगार्डिंग जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो RERA की साइट पे से देख सकता है। तो उसके उसमें से क्या होगा कि भाई इन्वेस्टर को पूरा, अगर डेवलपर जो है कि भाई कुछ डॉक्यूमेंट या कुछ ब्रोशर गलत दिखा रहा है उसको यहाँ पे, जब वो स्कीम पे प्रोजेक्ट प्रॉपर्टी लेने आता है, और वो उसको कंपेयर कर सकता है गुजरात RERA की साइट पे ऊपर, तो उससे पता चलेगा कि भाई डेवलपर चीटिंग कर रहा है कि नहीं कर रहा है। प्रोजेक्ट रजिस्टर्ड है तो ही आप इन्वेस्ट करो, क्योंकि कल उठ के कुछ प्रॉब्लम हुआ तो एक अथॉरिटी है वो जो हमारी सुनेगी, बराबर है। अगर नहीं सुनती है तो मतलब हम हम हो जाएंगे, हमारा मतलब पैसा डूब जाता है, क्योंकि वो ये बिल्डर्स जो है पास्ट में ऐसा चीटिंग किया हुआ है, इसीलिए रेगुलेटरी अथॉरिटी को लाना पड़ा है। गुजरात RERA की एक वेबसाइट है www.gujaratrera.gujarat.gov.in, उस पर जाके आप प्रोजेक्ट का नाम लिखिए या प्रमोटर का नाम लिखिए, आपको पूरी उसकी डिटेल्स मिल जाएगी। उसमें से आपको क्या क्या मिल पाएगा वो भी आपको बताते हैं कि उसके अंदर आपको प्रोजेक्ट डॉक्यूमेंट्स में मिलेंगे, अपने जो भी Plan Pass हुआ है वो मिल जाएगा, कमेंसमेंट सर्टिफिकेट मिल जाता है, ज़मीन का जो भी डॉक्यूमेंट है वो मिल जाता है। तो क्या है कि पता चलेगा कि भाई ज़मीन प्रॉपर्टी डेवलपर के नाम पे है कि नहीं। फिर दूसरा ये ये भी आपको मिल जाएगा कि भाई ये ज़मीन का जो भी हम प्रॉपर्टी लेंगे तो उसमें कौन से दस्तावेज का, किस तरीके का दस्तावेज होगा, किस तरीके का बानाखत होगा, तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप ऑनलाइन ही सर्च कर पाते हो इजीली, ये पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है। उसके अलावा प्रमोटर की भी डिटेल्स रहती है कि भाई प्रमोटर का नाम क्या है, प्रमोटर का मोबाइल नंबर क्या है, ईमेल आईडी क्या है, वो सारी बेसिक डिटेल्स भी रहती है। तो ये पूरा ऑनलाइन हुआ। और अगर आपको ऑफलाइन भी जा चेक करना है, कोई फिजिकल चेक करना है, तो आप RERA की जो ऑफिस है गांधीनगर के अंदर, सहयोग संकुल के अंदर है, वहाँ पे जाके आप वहाँ पे से भी सर्च निकाल सकते हो, या वहाँ की अथॉरिटी के अंदर कुछ किसी को पूछ सकते हो कि भाई ये प्रोजेक्ट की डिटेल्स चाहिए, तो वहाँ पे भी लोग हैं जो सपोर्ट करते हैं। किसी भी कस्टमर को कुछ डेवलपर के साथ कुछ प्रॉब्लम हुआ है और कंप्लेन रेज करनी है उसको, तो RERA की जो वेबसाइट है, गुजरात RERA की जो वेबसाइट है, उसके ऊपर जाके कंप्लेन रजिस्ट्रेशन करके एक बॉक्स है, वहाँ पे जाना होता है और उसके उसके ऊपर क्लिक करते ही आपका एक कंप्लेन फॉर्म खुल जाता है। और कंप्लेन फॉर्म के अंदर आपको पूरी डिटेल भरनी रहेगी कि भाई किस कौन से डेवलपर है, क्या है, क्या आपको कंप्लेन का ब्रीफिंग रहेगा और और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स भी अटैच करने को आपको देते हैं। तो वो पूरा आप ऑनलाइन अपलोड करके वन थाउजेंड रुपीज़ पेमेंट करना रहता है और आप वो कंप्लेन सबमिट कर सकते हो। और उसके बाद में आपको वो भी जो जो भी कंप्लेन आपने वो फाइल की है उसको आर पी ए डी भी करना रहता है। अथॉरिटी है वो समन्स देती है दोनों पार्टी को कि भाई इस तारीख को आपकी हियरिंग रहेगी। तो ऐसे ही पूरा फिर कोर्ट रूम प्रोसीडिंग्स जो है वो चल चलेगा और बाद में जो आर्ग्यूमेंट्स है वो दोनों तरफ से होगी और कंप्लेन का निवारण जो भी है वो आ जाएगा। अगर डेवलपर जो है वो RERA के बगैर कोई प्रॉपर्टी बेच रहा है और कोई कस्टमर को पता चल रहा है कि भाई वो RERA लिया हुआ नहीं है उसने, जैसे कि भी RERA एप्लीकेबल है और RERA लिया ही नहीं है और कस्टमर को पता चला, तो वो कस्टमर सुओमोटो वहाँ पे जाके RERA के अंदर जैसे भी ऑनलाइन कंप्लेन करके और उसको समन्स दे कर दे सकता है और फिर बाद में उसका जो हियरिंग होगा और वो कम, जो गुजरात RERA अथॉरिटी है उसको कंपल्सन करेगी कि भाई आप RERA में रजिस्ट्रेशन करवाओ और उसको पेनल्टी भी देती है। कोई भी डेवलपर या कोई भी बिल्डर या कोई भी प्रमोटर RERA के अंदर उसका प्रोजेक्ट रजिस्ट्रेशन करवाने के बगैर एक भी यूनिट बेच नहीं सकता और मार्केट में उसकी एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकता। अगर उसने किया तो जैसे कि भाई कंप्लेन कर सकता है और या तो फिर अथॉरिटी को पता चलता है कि भाई ये ऐसे बेच रहा है तो अथॉरिटी सुओमोटो भी उसके ऊपर कार्यवाही कर सकती है। दूसरी इंपॉर्टेंट प्रोविज़न ये है कि भाई RERA आ गया है, एक बार एक बार RERA आ जाने के बाद उसको जो पेमेंट कस्टमर से लेता है, आज आज मानो कि उसने हंड्रेड रुपीज़ लिया है तो उसको सेवेंटी परसेंटेज अमाउंट उसको एक RERA का separate bank account, designated account खुलवाना पड़ता है, उसके अंदर डालना पड़ता है और थर्टी परसेंट जो है वो अपने प्रोजेक्ट का डेवलपमेंट कॉस्ट के लिए वो यूज़ कर सकता है।
अभी वो सेवेंटी परसेंटेज की जो अमाउंट कस्टमर से ली और वो RERA में रखी है, उसको विड्रॉ करने के लिए जैसे जैसे उसका प्रोजेक्ट आगे बढ़ता है उसके कॉस्ट के प्रपोर्शन में वो उसमें से विड्रॉ कर सकता है। तो एक ये रेगुलराइज्ड हो जाएगा। जो क्या रेगुलर रेगुलराइज करता है कि भाई जो पहले जैसे कि बिल्डर एक प्रोजेक्ट का दूसरे प्रोजेक्ट में पैसा ले जाते थे वो इससे बंद हो जाएगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक प्रोविज़न है। दूसरा एक प्रोविज़न ऐसा है कि भाई आज डेवलपर किसी भी कस्टमर को बेचता है तो उसको टेन परसेंटेज अमाउंट, जैसे कि भाई वन लाख रुपीज़ नक्की किया है प्रॉपर्टी का, तो टेन थाउजेंड रुपीज़ लेते ही उसको एक रजिस्टर्ड बानाखत करवाना पड़ेगा। जो रजिस्टर्ड बानाखत मतलब कि वो सब रजिस्ट्रार की जो कचहरी है वहाँ पे जाके उसको रजिस्ट्रेशन करवाना रहेगा। अगर नहीं करता है तो वो भी वो नॉन कंप्लायंस हो जाता है। तो उसके इससे सिक्योरिटी बढ़ती है कि भाई एक डॉक्यूमेंट हो गया और कल उठ के कुछ भी हुआ तो ये डॉक्यूमेंट बोलेगा, डॉक्यूमेंट की जो भी कंडीशंस होगी उसके बेसिस पे जो भी होगा वो डिसीजन ले सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट प्रोविज़न रहती है। उसके बाद एक टेक्निकल चीज़ ऐसी है कि भाई RERA के अंदर प्रोजेक्ट रजिस्टर करवा दिया, प्रोजेक्ट ख़त्म भी होने वाला है, तो अभी सोसाइटी एक रजिस्ट्रेशन एसोसिएशन ऑफ अलॉटीज़ भी क्रिएट करना रहता है। जो एसोसिएशन ऑफ अलॉटीज़ मतलब कि cooperative housing society, service society जो होती है वो एक बनाना रहता है डेवलपर को, और उसके अंदर वो जो जिसको भी बेचा है उसको अलॉटीज़ को मेंबर्स बनाना रहेगा, और उसके बाद में जब प्रोजेक्ट एंड करता है तब उसको हैंड ओवर भी करना रहेगा। आज मैंने RERA के अंदर कोई एक प्लान के हिसाब से RERA का रजिस्ट्रेशन करवा दिया है, उसके बाद मानो कि मेरा प्लान Change हो रहा है, तो एक RERA के अंदर एक प्रोविज़न ऐसा है कि भाई आपको RERA के RERA में जाके वो प्लान ऑल्टर करवाना है, तो आपको जितने भी अलॉटीज़, जितने भी कस्टमर्स को आपने अभी तक बेचा है उनमें से टू थर्ड की कंसेंट लेनी कंपलसरी रहेगी, तभी आप प्लान ऑल्टर करवा के RERA में रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो। तो वो एक टेक रहता है। और फिर ये RERA के अंदर ऐसा है कि भाई आपको पहले से ही बोलना पड़ता है कि भाई ये डेट होगी पोजीशन देने की, तो उससे क्या पता चलता है कि भाई कस्टमर्स को एक पता चलेगा कि उसको भाई ये डेट तक आपका पोजीशन मिल जाने वाला है। अगर वो कस्टमर को उस डेट तक पोजीशन नहीं मिलता है तो वो कंप्लेन भी रेज कर सकता है। और दूसरी बात, दूसरा ये भी है कि भाई डेवलपर को लगा कि भाई नहीं अभी मेरी डेट आ चुकी है और ये ख़त्म नहीं कर पाएगा, तो वो RERA के अंदर एक्सटेंशन एप्लीकेशन भी कर सकता है। एक्सटेंशन एप्लीकेशन अभी कायदे के अंदर ऐसा है कि भाई वन ईयर तक अलाउ हो सकता है मैक्सिमम, उसके ऊपर जो अथॉरिटी का डिसीजन जो भी है डिस्क्रिशनरी वो रहता है।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक बटन दबाइए और जितना हो सके वीडियो को आप अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करिए ताकि लोगों को इसके बारे में जानकारी मिले। और आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके भी रखिए ताकि लगातार नया वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और आज के लिए आप लोग हमें इजाज़त दीजिए। Bye bye, take care.